दोस्तों इस वीडियो में मैं तीन ऐसी गंदी आदतों को ये बारवे में बताने जा रहा हूँ जो कि ज्यादातर लड़कों के अंदर है तो पहली आदत है गंबीर होकर देखना दोस्तों जब भी आप किसे लड़की को देखते हो आप इतने गंबीर होकर क्यों देखते हो इतने सिरियस होकर क्यों देखते हो आपकी सिरियसने इसको देखकर लड़की भी आपसे आखे मिलाने को डरती है आप इतने गंबिर क्यों हो, क्या गम है आपको जो आप इतने गंबिर हो आप कभी भी अपने आसपस देखो और महसुस करो जो इंसान जैसा दिखता है हम उसके जैसा ही दिखना शुरू कर देते हैं जैसे कोई अगर हस रहा है तो हम भी उसके साथ हसने लगते हैं कोई रोता है तो हम भी उसके जैसा मन में रोने का भाव ला लेते हैं वैसे ही कोई भी अगर गंबिर होता है तो उन्हें देखकर हमारा मन भी डिप्रेशन में चले जाना लगता है यही सेम चीजे भी हमें देखकर लड़किया भी फिल करती है और जो लड़का डिप्रेस रहता है लड़की भी उससे दूर होना शुरू कर देती है इसलिए जब भी लड़की को देखो तो एक इसमाईल क्ली फेस के साथ देखो इससे लड़की भी इसमाईल करेगी और सोचेगी ये बंदा वो एक जबरदस्त और कूल बंदा है जो लाइफ को इंज़र करना जानता है जिसके साथ मैं भी अच्छा वक्त विता सकती हूँ और लाइफ को भी इंज़र कर सकती है मेरी दूसरी बात है घबराना घबराओ मत दोस्तो क्या होता है जब हम किसी लड़की को देखते है तो लड़की भी हमें देखने लगती है तब हमें घबराट होने लगती है कि आगे क्या होगा, आगे क्या करू, क्या बात करू ये सब सोच कर हम घबराने लगते है जो कि हमारे चहरे पर, हमारी आखों में लड़किया साफ साफ देख लेती है तब लड़किया भी हमसे कत्राने लगती है या फिर हमसे छुपती फिरती है देखो दोस्तो, ये जरूरी नहीं कि आप लड़की को पहली बार देखते ही उससे बात करना शुरू कर दो आपको अगर बात करने का अच्छा टॉपिक नहीं मिल रहा है तो आप लड़की को एक प्यारी सी इस्माइल देकर वही फिर खतम करो बाद में आप फिर कभी लड़की से मिलो तो उससे पहले दिन की बात बारे में पूछ सकते हो जैसे अरे मैंने आपको उस दिन फालाने इंसान की पार्टी में या शादी में देखा था वैसे आपका उनसे क्या रिलेशन है इस टाइप से आप बाते शुरू कर सकते हो अगर लड़की आप से बात करने में इंट्रेस्टेट है तो आप सिंपल सा तारीफ कर दो जैसे पार्टे में आप पिंक कलर के ड्रेस में अच्छी लग रही थी ऐसा लगता है कि वो ड्रेस श्रिप आपी के लिए बनाया गया है लेकिन आपको बहुत ज्यादा भी तारीफ नहीं करनी चाहिए इसलिए जरूरी नहीं कि आप पहली बार लड़की को देखो और क्या बात करूँ सोच कर नर्वस हो जाओ या फिर घबरा जाओ मेरी तीसरी और सबसे खास बात ड्रेसिंग सेंस आपका चहरा आपका रंग कैसा भी हो चलेगा लेकिन आपकी ड्रेसिंग सेंस जबरदस्थ होनी चाहिए क्योंकि लड़किया जब भी लड़कों को देखती है वो सबसे ज्यादा ध्यान लड़कों के ड्रेस पर या यू कहो कि उनके स्टाइल पर ध्यान देती है मैंने ऐसे बहुत लड़कों को भी देखा है और अपने दिमाग में आपके एक इमेज बना लेती है इसलिए सबसे ज्यादा आपको अपने ड्रेसिंग सेंस पर ध्यान देना चाहिए लास्ट में एक बात बताऊंगा उस बात को ध्यान में रखिए या अपने दिमाग में बिठा लो लड़की को आपका देखना पसंद नहीं आ रहा है तो आप भी मत देखिए बरना आपको पस्ताना भी पड़ सकता है